गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम इस वीडियो में पाइनस के जनन का अध्ययन करेंगे। पाइनस में कायिक जनन नहीं पाया जाता है, केवल लैंगिक जनन द्वारा ही पाइनस अपने वंश की वृद्धि करता है। पाइनस एक उभयलिंगाश्रयी पादप होता है। उभयलिंगाश्रयी का अर्थ होता है कि एक ही पादप पर नर व मादा शंकु दोनों पाए जाते हैं। जैसे कि आप साइकस पढ़ चुके हैं, साइकस में नर पादप अलग होता है और माइनस मादा पादप अलग होता है, जबकि पाइनस में दोनों जो नर शंकु है और मादा शंकु है, दोनों एक ही प्लांट पर पाए जाएंगे। बस केवल स्थिति का फर्क होता है। जो नर शंकु होते हैं वो पादप के आधारीय भाग पर उपस्थित होते हैं, जबकि जो मादा शंकु होता है वो पादप की ऊपरी शाखाओं पर पाया जाता है। पहले आप पाइनस का चित्र देखें किस तरीके का होता है। ये पाइनस का ट्री है, इस तरह का नज़र आता है। इसमें ये इसकी मेन स्टेम है, मुख्य तना है। मुख्य तने से आप इसमें देखेंगे दोनों तरफ, इधर की तरफ इधर की तरफ ये शाखाएं निकली हुई हैं। ये असीमित वृद्धि की शाखाएं हैं और इन असीमित वृद्धि की शाखाओं के ऊपर छोटी-छोटी सीमित वृद्धि की शाखाएं पाई जाती हैं। उन सीमित वृद्धि की शाखाओं के ऊपर पत्तियां उत्पन्न होती हैं जिन्हें आप नीडल कहते हैं। नीडल का अध्ययन अपन पहले कर चुके हैं, ये थोड़ा जनरल इंट्रोडक्शन के लिए था। तो इस तरह का वृक्ष होता है पाइनस का। अब जब जनन होता है, जनन के समय में एक ही प्लांट के ऊपर, इसी के ऊपर ये जो इस तरीके के हैं, ये नर शंकु है, ये पाए जा रहे हैं और ये मादा शंकु है। एक ही ट्री के ऊपर नर व मादा शंकु जनन के समय दोनों ही बनते हैं। फर्क सिर्फ इतना होता है कि नर शंकु जो होते हैं वो पहले बनते हैं और मादा शंकु जो होते हैं वो बाद में बनते हैं, लेकिन दोनों एक ही ट्री के ऊपर बनेंगे। तो ये उभयलिंगाश्रयी प्रकार की प्रजाति होती है। अब इसके बारे में आगे अपन देखते हैं कि नर शंकु जो होता है वो नर शंकु के बारे में थोड़ा सा अपन को पढ़ना है। नर शंकु जो होते हैं कब बनते हैं, किस प्रकार की आकृति के होते हैं, ये सब अपन इसमें जानते हैं। नर शंकु जो होते हैं वो वर्ष के आरंभ में बनते हैं। लंबी शाखाएं जो असीमित वृद्धि की शाखाएं हैं उन पर बनेंगे और हल्के भूरे रंग के शल्क पत्र जो होते हैं उनके कक्ष में बनते हैं नर शंकु। यह बौनी शाखाओं के स्थान पर बनते हैं। जैसा मैंने आपको भी बताया कि मुख्य तने के ऊपर पहले जो दीर्घ शाखाएं असीमित वृद्धि की शाखाएं होती हैं वो बनती हैं। उन असीमित वृद्धि की शाखाओं के ऊपर बौनी शाखाएं बनती हैं। तो जनन के समय में असीमित वृद्धि की शाखाओं के ऊपर बौनी शाखा के स्थान पर नर शंकुओं का निर्माण होता है। एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि नर शंकु जो होते हैं वो अकेले नहीं बनते हैं, वो समूह में बनते हैं। आप इस चित्र से देख सकते हैं। इस चित्र में ये नर शंकु हैं, ये, ये सारे जो अलग-अलग आपको नजर आ रहे हैं ये सब, सब नर शंकु हैं, ये अलग-अलग, और ये सारे जो हैं ये समूह में पाए जा रहे हैं। बड़ा सा समूह है जिसमें अनेकों नर शंकु पाए जा रहे हैं, ये छोटा समूह है। तो इस तरह से शंकु में जो है वो समूह में बने हैं। दूसरी चीज़, इनका रंग आप देख सकते हैं कि इनका रंग कैसा है, पीला रंग नज़र आ रहा है। जब अपरिपक्व होते हैं तो इनका रंग पीला होता है और जब ये परिपक्व हो जाते हैं तो इनका रंग लाल हो जाता है। तो अब अपन इसमें आगे देखते हैं कि ये समूह में लगते हैं और इनकी संख्या, एक और इम्पोर्टेंट बात है कि समूह में इनकी संख्या जो होती है वो जाति विशेष पर निर्भर करती है, यानी जाति के अनुसार समूह में नल शंकुओं की संख्या अलग अलग होगी। जैसे मान लीजिए पाइनस की वेलिशियाना प्रजाति है तो एक समूह में पंद्रह शंकु होंगे। मान लीजिए रॉक्सबर्गाई प्रजाति है तो 140 तक शंकु भी हो सकते हैं। इसके अलावा जो प्रत्येक नर शंकु होता है वो कुछ सहपत्रों के द्वारा घिरा हुआ रहता है। पकने पर यह पीले हरे रंग का होता है और पक, पकने से पहले पीले हरे रंग का होता है। जब कच्चा है, परिपक्व नहीं हुआ तो उसका रंग पीला हरा होगा, लेकिन जब परिपक्व हो जाएगा तो उसका रंग लाल हो जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये अपरिपक्व अवस्था है तो रंग है इसका पीला, और जब ये परिपक्व हो जाएगा तो ये इस तरीके का इसका रंग जो होता है वो लाल हो जाता है। ये देखें, ये पीला रंग और ये लाल रंग, तो ये परिपक्व अवस्था के बाद की स्थिति है, ये उससे पहले की स्थिति है। नेक्स्ट जो है कि ये इनकी आकृति आकृति कैसी है, करीब करीब अंडाकार आकृति के होते हैं नरशंकु, और इनकी जो लंबाई होती है वो 1.25 सेंटीमीटर तक होती है। और नर शंकु जो होते हैं वो मादा शंकु से पहले उत्पन्न होते हैं, एक ही वृक्ष पर उगेंगे लेकिन नर शंकु पहले उत्पन्न होगा और मादा शंकु बाद में पाए जाएंगे। अब इसका जो थर्ड पार्ट है इस वीडियो का, जिसमें अपन नर शंकु की अनुदैर्ध्य काट देखेंगे किस तरह से होती है। तो ये तीसरा भाग है नर शंकु की अनुदैर्ध्य काट। जब अपन शंकु की अनुदैर्ध्य काट काटते हैं, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन काटते हैं, तो इस तरीके का चित्र अपन को नजर आता है। इसमें बीच में तो अपन को एक अक्ष नजर आ रही है, सेंटर में तो एक अक्ष होती है, और उस अक्ष के चारों तरफ, क्योंकि ये एक बुक का डायग्राम है तो इसमें आपको दोनों तरफ नजर आ रहा है, इधर और इधर, लेकिन एक्चुअली में जब आप देखेंगे तो मध्य में अक्ष होगी और उस अक्ष के चारों तरफ, चारों तरफ आगे पीछे दाएं बाएं सब तरफ ये विशेष प्रकार की पत्तियां पाई जाती हैं। ये ये जो निकली हुई हैं ये विशेष प्रकार की पर्ण हैं, इनको लघु बीजाणु पर्ण कहा जाता है। तो ये स्थिति ऐसी है कि बीच में सेंटर में एक अक्ष और अक्ष पे सब तरफ आगे पीछे दाएं बाएं सब तरफ ये पत्तियां लगी हुई हैं और इन पर्णों को लघु बीजाणु पर्ण कहा जाता है। तो ये जो माइक्रोस्पोरोफिल लिखा हुआ है, माइक्रोस्पोरोफिल का मतलब होता है लघु बीजाणु पर्ण और माइक्रोस्पोरेंजिया का मतलब होता है लघु बीजाणु धानी। ये जो चित्र है ये तो इसकी अनुदैर्ध्य काट का है। ये जो चित्र है, ये जो दूसरा डायग्राम है, ये एक लघु बीजाणु पर्ण का चित्र है। तो ये एक लघु बीजाणु पर्ण है, ये एक पत्ती है, ये उसका शीर्ष भाग है पत्ती का, ये नीचे वाला भाग है और ये मध्य वाला भाग है जिस पर ये दो दो आपको जो अंडाकार सी चीज़ें नज़र आ रही हैं, ये क्या चीज़ हैं, ये यहाँ इस चित्र में ये जो दिख रहे हैं आपको, ये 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 वाले भाग हैं, ये इन्हें लघु बीजाणु धानियाँ कहते हैं। तो अपन को नर शंकु के अनुदैर्ध्य काट का अध्ययन करना है तो उसमें अपन ने क्या चीज़ देखी? सबसे पहली चीज़ देखी कि जब अपन शंकु की अनुदैर्ध्य काट काटते हैं तो <clears throat> मध्य में एक अक्ष नज़र आती है, ये सेंटर में एक एक्सिस होती है। उस अक्ष के चारों ओर विशेष प्रकार की पर्ण लगी रहती हैं जिन्हें लघु बीजाणु पर्ण कहा जाता है। प्रत्येक लघु बीजाणु पर्ण जो होती है, ये वाली जो लघु बीजाणु पर्ण है, ये तीन भागों में बटी रहती है। पहला भाग नंबर वन, ये नंबर टू और ये शीर्ष वाला भाग नंबर तीन। तो पहला भाग जो है ये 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 वाला भाग, इसको नंबर वन वाले भाग को स्टॉक या व्रंत कहा जाता है। व्रंत वाला भाग वो है जिसके द्वारा कि ये पर्ण अक्ष से जुड़ी हुई है। इसके बाद नंबर टू वाला भाग है, ये देखो आप इस चित्र में, ये जो दो नंबर वाला भाग होता है, बीच वाला भाग, उसके ऊपर ये अंडाकार धानियाँ लगी हुई हैं, ये यहाँ पर ये धानी लगी रहती हैं। तो दो नंबर वाला हिस्सा वो होता है जो कि सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये दो नंबर वाला है। ये भाग सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि लघु बीजाणु धानियाँ इसी हिस्से पर लगी रहती हैं। तो धानियों की संख्या कितनी है? एक धानी इधर नजर आ रही है, एक धानी इधर, यानी दो धानियाँ पाई जा रही हैं, एक इधर की तरफ एक पीछे की तरफ। पर इस चित्र में, इस चित्र में आपको केवल सामने से देख रहे हैं अपन तो एक ही नजर आ रही है, पीछे की तरफ एक और होती है। तो इस चित्र में देखेंगे आप तो एक इधर और एक इधर, दो धानियाँ पाई जाती हैं। तीसरा भाग वाला, तीसरा जो भाग होता है लघु बीजाणु पर्ण का, ये जो नंबर थर्ड वाला पार्ट है, ये ऊपर वाला, ये देखें, ये नुकीला सिरा एपोफाइसिस, तो ये निचला हिस्सा, ये नंबर एक, ये भी बंद होता है। जो नंबर तीन वाला ये ऊपरी हिस्सा है, ये भी बंद होता है। लेकिन जो नंबर दो वाला ये वाला जो हिस्सा होता है, केवल ये फर्टाइल होता है। तो ये नीचे वाला भाग नंबर एक जिसे व्रंत कहते हैं, मध्य वाला भाग जो उर्वर भाग होता है जिस पे लघु बीजाणु धानियाँ लगी रहती हैं, और तीसरे नंबर वाला भाग सबसे ऊपर शीर्ष वाला भाग जो नुकीला सिरा होता है, ये देख रहे हैं आप इसमें, इस चित्र में नोक जैसी निकली हुई है ऊपर की ओर। तो ये जो नोक जो निकली हुई है वो ये वाला भाग है, तीसरा नुकीला सिरा जिसे एपोफाइसिस कहते हैं। तो पहला और तीसरा भाग बंद है और मध्य वाला भाग उर्वर है। तो ये इसकी स्थिति होती है। अब इसके बारे में थोड़े से इसके पॉइंट देख लेते हैं अपन। ये बिंदु देखें कि मध्य में एक केंद्रीय अक्ष होती है, किसमें? शंकु की अनुदैर्ध्य काट में। अक्ष के चारों ओर लघु बीजाणु पर्ण लगी हुई रहती हैं। लघु बीजाणु पर्णों की संख्या 60 से लेकर 135 तक होती है। लघु बीजाणु पर्ण जो है वो आधार व शीर्ष पर छोटे तथा बंदे होते हैं, मध्य में बड़े व उर्वर होते हैं। ये आप इसमें इस चित्र में देख सकते हैं कि ये जो नीचे वाले, ये वाला जो है, ये वाला जो लघु बीजाणु पर्ण है वो कैसा है, बंद है प्रकार का है, छोटा है। ये ऊपर वाले जो हैं ये भी करीब करीब बंधे होते हैं, जबकि जो मध्य वाले ये जो होते हैं, मध्य वाले लघु बीजाणु पर्ण जो होते हैं वो बड़े हैं साइज़ में, ये देखिए कितने बड़े बड़े हैं, तो ये बड़े आकार के होते हैं। और दूसरा ये उर्वर होते हैं क्योंकि इनके ऊपर धानियाँ पाई जाती हैं। तो अपन ने क्या देखा कि लघु बीजाणु पर्णों की संख्या 60 से 135 तक होती है। आधार व शीर्ष पर छोटे होते हैं लघु बीजाणु पर्ण, बंधे होते हैं और मध्य में बड़े व उर्वर होते हैं। प्रत्येक लघु बीजाणु पर्ण को तीन भागों में बांटा गया है।
पहला हिस्सा वृंत, दूसरा मध्य उर्वर भाग और तीसरा ऊपरी मुक्त सिरा जिसे एपोफाइसिस कहते हैं। बंध भाग, वृंत वाला भाग कौन सा है? वृंत वाला भाग वो है जिसके द्वारा लघु बीजाणु पर्ण संवहन के लिए मुख्य अक्ष से, शंकु की मुख्य अक्ष से जुड़ी हुई रहती है। मध्य उर्वर भाग वाला कौन सा है? वो तिकोना भाग होता है जिसकी अपाक्ष सतह पर दो लघु बीजाणुधानियाँ लगी हुई रहती हैं। और ऊपरी जो सिरा है वो भी बंधे प्रकार का है, कुछ नुकीला होता है, ऊपर की ओर मुड़ा रहता है। तो अपन ने देखा वृंत वाला भाग और ये मुक्त सिरा, ये दोनों तो बंधे प्रकार के हैं। यानी बंधे क्यों हैं? क्योंकि इनके ऊपर धानी नहीं लगी हुई है। धानी केवल किस पे लगी हुई है? इस मध्य उर्वर भाग पे। तो ये वाला भाग जो होता है ये फर्टाइल प्रकार का पार्ट होता है। एक बार और इस चित्र को देख लें। ये लघु बीजाणु धानी, ये गोलाकार जो ये हिस्से हैं, ये लघु बीजाणु धानियाँ हैं, ये ऊपरी नुकीला मुक्त बंध सिरा है, ये नीचे वाला वृंत भाग है। ये दरअसल ये आपने इसको यूं खड़ा हुआ इस चित्र में देख रहे हैं आप, जिसपे दोनों तरफ धानियाँ लगी हुई हैं, ये यूं करके ऐसा इस अक्ष पे इस तरीके से लगा हुआ है। ये जो साइड में पत-, पत्ती लगी हुई है जो इस तरीके से दिखाई दे रही है, इसको अपन ने तोड़ा है और तोड़ के यूं सीधा खड़ा करके रखा है, तो सीधा खड़ा करने पर ही इस तरीके की नज़र आती है। तो ये अपन ने इसके बारे में अध्ययन किया। अब अगले भाग में अपन पढ़ेंगे लघु बीजाणुधानी का परिवर्धन किस प्रकार के होता है। Thank you.